कितनी खुप्सूरत जील है सब कुछ सुन्दर लग रहा है दोस्तों अजीब बात है मेरा नाम स्वीटी है और मैं लाल सर वाली पंची हूँ मैं पहली बार यहां आई हूँ क्या कोई मेरे साथ नाचना चाहेगा यहां तो कोई भी नहीं है कौन है मैंने हफ्तों से किसी पंची को नहीं रेखा यहां अगर कोई बंची नहीं तो कोई टूरिस्ट नहीं मुझे ताजुब है क्या वो शिकारी हो सकते हैं पर का उन्रक्षकों ने शिकारी को नहीं पकड़ा और बच्चे को नहीं बचाया यह कि मुझे नहीं पता हमें जाचना चाहिए हो सकता है शिकारी हो तीक है तो हम भालू को मिटार लेते हैं चलो तेहकिकात करें ध्यान से चलो लखा जो क्रिया पंचिया के बेना कितने शांती है ना मुझे नहीं लगता है यहां पर कोई शिकारी है बक्षी शायद यूँ ही चले गए हूं मैं उन्हें कहीं नहीं देख पा रहा हुआ हम यहां है ओ वाँ यह हुआ कितने तास ही है चुप हो जाओ अपनी आखे खुली रखो शिकारी कहीं भी हो सकते हैं मुझे तो शिकारी कोछ भी नहीं बढ़ा है यहां कुछ दूरबल है मैंने पादे को चलते देखा अरे वह कहां गया वो रहा है पादे चल रहे हैं यह क्या है इनको क्या चाहिए वहां बढ़ार है देखो पादे तुम डरो मत यह बहुत बढ़ा है कैसा रहेगा अगर भाग जाए अगो हो सकता है इन्हों नहीं पक्षियों को डरा हो हमें पता लगाना होगा काली वहीं रुक जाओ देख नहीं तुम कौन हो सकते हूं को है क्या मुझे नहीं पता पर राक्षस तु नहीं है तुम क्या हो मुझे माफ करना मैं डर गया था मुझे लगा तुम कोई शाटान हो मुझे माफ कर देना बड़ी दी नहीं पर तुम हमसे चुप क्यों रही थी देखो मैं यह नहीं हूं और अपनी सुरक्षा कर रही थी और मेरा तुम्हें डराने का कोई इरादा नहीं था नहीं फोटो मत कीचो मैं अभी तयार नहीं पर आप बहुत सुन्दर दिख रही हो मैं साइब को दिखाऊंगा स्वीटी आप घास के पीछे क्यों छुपी थी हमें बताओ सारे पक्षी कहां है तुम यह क्यों पूछ रही हो शात हो जाओ हम पार्थ के वॉलिंटियर हैं हम जानवरों की रक्षा करते हैं और पार्थ क कौन आ रहा है तुम फिर से क्यों छुप रही हो तुम समझती क्यों नहीं वो पंक तोड़ने वाला राक्षस है अब यह कौन है वो बजमाश हमारे पंक तोड़ता है और हमें उसकी वज़े से घास के अंदर छुपना पड़ता है और आप हम उढ़ने की हिम्मद भी नहीं करते अच्छा अब समझ में आया पर वह तुम्हारे पंक्य तोड़ना चाहता है वह वह तो बहुत बड़ा है हम उससे कैसे पकड़े मुझे पंची पसद नहीं है वह बस पंची है मैं उसे अकेले ही समालनूंगा रुको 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 उसे किसी से कम मत समझना तच्पे द करके सबसे ताकत वर भालू ताकत बचा के रखो वो काम आ सकती है मेरे पास एक तर्कीब है ठीक है लखा चलो शुरू करते हैं यह बहुत देकार प्लान है कितनी शर्मिंद की भरी तुकुलकु अब अब तक नीचे क्यों नहीं आ रहा है लगता है कुछ कमी रह गए है तुम्हें क्या लगता है उसे पता चल गए है कि नकली पक्षी है हम क्या करें यह मुर्गे की तरह क्यों नाच रहा है यह हमारी जैसा बना है तो इसे हमारी तरह नाचना चाहिए मुझे लगता है हमें एक दान्स टीचर की जरुरत है हां एक दान्स टीचर वो तो सिर्फ तुम ही हो ओ नहीं उसने मेरी पूच के पंग तोड़ दिये है इसलिए पूरी दिखती है इसलिए तुम्हें हमारी मदद करनी होगी राक्षस को पकड़वाने के लिए अगर हमने जल्दी नहीं की तो वो हाथ से निकल जाएगा वो पक्षी तो आई नहीं रही है क्या तुम भी सो गए वो मुझे देखकर कोई हरकत क्यों नहीं कर रहा उधर जाओ अब ध्यान से देखो अब चलो लग्का यह तो बहुत आसान है यह वो पक्षी कहां चला गया यह तो दुख रहा है मेरा शरीर इतना लचीला नहीं है जितना मैं जवानी में था हां बस हो ही गया थोड़ा सा और जुको वो अगया वो यहां पर है अगर मदद करो मदद करो ने से आंगे निकल गये रहे है कि उसे पकड़ो यहाँ ए पंक तोड़ने वाले मुझे मेरे पंक वापस दे नहीं तो मैं इगल किंग से शिकायत करूंगी इगल किंग वो कौन है यह दुबाद क्या है यह इगल किंग कौन है मैंने सुना है कि वो जंगल के पक्षियों का राजा है उसे न्याय पसंद है पर मैंने उसे कभी नहीं देखा हमें उसके पीज़े जाना चाहिए उसने मेरे कपड़े बरबाद कर दिये मैं उसके चक्या चुला दूंगा फिर वह ऐसा कभी नहीं करेगा पर वो जहां उड़कर गया है वहां जाना तुम सब के लिए बहु तोड़ने से रोकना होगा वो और किसी को नुकसाद नहीं पहुंचा पाएगा स्वीती हम पर भरोजा करो मदद के लिए शुक्रिया कोई बात थोड़ा ठहरो हम तुम्हारे सारे बंक वापस लिए आएंगे बात में मिलते हैं फिर मिलेंगे अपना खयार रखना दोस्तों ठीक है पिकर मत करो